आज हम देसी स्टाइल में बनाने वाले हैं तंदूरी चिकन। बहुत ही लजीज बनने वाला है जो तो बने रहे हमारे साथ। लाइक कर दें वीडियो को और अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले करें subscribe. Welcome to my channel easy cooking. सबसे पहले हमको चाहिए है चिकन, बढ़िया सा होल चिकन ले लें, उसके बड़े बड़े पीसेस हमको करने हैं। अब इन बड़े बड़े पीसेस में हमको बड़े बड़े से कट्स लगाने हैं ताकि जो हम marinate करने वाले हैं इसको तो बढ़िया से इसमें मसाला जज्ब हो जाए और बहुत ही फ्लेवरफुल चिकन बने, क्योंकि हमको इसको रोस्ट करना है तो पीसेस थोड़े बड़े ही रखना है। और बड़े पीसेस रखेंगे तो अंदर से ये थोड़ा सा जूसी लगे, इसलिए हमको इसमें कट्स लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, हमको इसमें सारे में कट्स लगाना है। अच्छे से एक बोल में रखना है। बर्तन आप इतना बड़ा लें कि ज़्यादा मतलब जो हम सारा मसाला ले रहे हैं वो इसमें अच्छे से भर जाए, मसाले के साथ वो भरा रहे, फिल रहे बॉक्स। तो जो भी हम अपना बर्तन लेने वाले हैं वो थोड़ा छोटे साइज़ का ही लें ताकि उसमें वो फिट हो जाए। जैसे हमने लिया है, देखिए हमने आधा चिकन अलग लिया है और आधा अलग रखा है जो हम बाद में इसमें मिक्स करने वाले हैं। तो हमने ली है लाल मिर्च और नमक इसमें ऐड करना है। नमक और लाल मिर्च बहुत ज़रूरी है ताकि अंदर तक जज्ब हो जाएं सारी चीज़ें। उसके बाद हम सारे इसमें और मसाले स्पाइसेस ऐड करेंगे। हमने लिया है इसमें चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी फ्लेवर आता है इससे, तो मिर्ची तो डालना ही है दबा के। और हमने इसमें डाला है गरम मसाला। गरम मसाले के साथ साथ काली मिर्च का पाउडर भी डाला है हमने इसमें। हमने इसमें थोड़ी सी हींग भी डाली है। उसके बाद हम अपना जो पीसेस है ना वो फिर से ऊपर रख देने वाले हैं। और अब हम सारे लिक्विड वाली जो चीज़ें marinate कर रहे हैं उसमें जो लिक्विड वाली चीज़ें हैं वो सारा डालेंगे, जैसे दही हो गया, अंडा हो गया, अदरक लहसुन का पेस्ट हो गया, ये सब चीज़ें डाल के हमको अच्छे से मिक्स करना है। बढ़िया से इसको मिक्स करें और इसको थोड़ी देर के लिए हमको रख देना है ताकि ये marinate हो सके। आप दो से तीन घंटा इसको आराम से छोड़ दें, फ्रिज में ना रखें, बाहर ही रखें। और अगर फ्रिज में रखना है तो आप इसको रात भर भी रख सकते हैं। रात में marinate करना है तो फ्रिज में रख दें आराम से और सुबह तक ये बढ़िया marinate हो जाएगा। देखिए इस तरीके से आपको अच्छे से मिक्स करना है। कलर ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड करें, दिखता थोड़ा सुंदर है लेकिन उससे फ्लेवर में कोई फ़र्क नहीं आता। तो आप चाहें तो कलर ऐड करें, चाहें तो ना भी करें, अवॉइड कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमको बहुत ही अच्छे से इसको मिक्स देना है और बोल हमारा छोटा ही होना चाहिए। इसको अच्छे से कवर करें और रख दें। ये रहा भाई मेरा दहकता हुआ चूल्हा। तो ये चूल्हा जल चुका है, इस पे हम डाल रहे हैं तेल। तंदूरी चिकन बनाने का स्टाइल मेरे हस्बैंड का थोड़ा डिफरेंट है, वो पहले इसको थोड़ा फ्राई कर लेते हैं, उसके बाद उसको तंदूर में सेकते हैं। तो ये मेरा बहुत ही अच्छा सा मैरिनेटेड चिकन दिख रहा है, बहुत ही बढ़िया सी आग जल रही है और ये चिकन हो रहा है फ्राई। आप देख सकते हैं इस ये थोड़ा सा फ्राई हो चुका है और हमने इसको थोड़ा सा ही हाफ कुक होने के बाद इसको बाहर निकाल लिया है।
इस स्टेज में आपको इसको बाहर निकाल लेना है ताकि इसको पूरा ना पकाएं, क्योंकि हमको इसको तंदूर में पकाना है। तो उसको हल्का सा फ्राई करना है, इससे बहुत ही ज़्यादा जूसी बनता है ये। एक बार ट्राई करिएगा इस मेथड से। तो ये रहा टॉप व्यू हमारे चिकन का। तो देखें इस तरीके का ये नज़र आ रहा है। हल्का सा जैसे ही ये गोल्डन होगा हम इसको बाहर निकाल लेंगे। सारा फ्राई कर लेने के बाद ये हमारा ग्रिलर है जिसमें इकट्ठे सारे पीसेस हम रख देने वाले हैं और एक ही साथ हमारा सब कुछ ग्रिल हो जाएगा। तो अगर इस तरीके का कोई आपको चीज़ मार्केट में अगर मिल जाए तो बहुत ही बढ़िया है, नहीं तो आप ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। ये बहुत ईजीली अवेलेबल होता है ग्रिलर। तो ये देखें सारे पीसेस हमारे ऐसे जमा देने हैं और जमा देने के बाद हम इसको करेंगे बंद और अपने आग के ऊपर इसको लाल होते तक बढ़िया सेकना है हमको। देखें इस तरीके से इसको बंद कर लें। अपने हाथों का ख्याल रखना है ताकि हाथ ना जलें। और ये तो मेरे मियाँ बना रहे हैं तो मुझे कोई फ़िक्र नहीं, मुझे तो सिर्फ खाना है। तो ये जो बचा हुआ मसाला है ये इसमें ज़रूर ऐड कर लें, इसको वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी फ्लेवरफुल मसाला है हमारा। तो ये इसमें हमको ऐसे डाल लेना है और इसको बढ़िया घुमा घुमा के सेकना है। और ख़्याल रखें, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करना है आपको, और अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, आप हमारे चैनल पे नए हैं तो ऐसी ही शानदार रेसिपीज़ देखने के लिए जल्दी से सब्सक्राइब बटन को दबा दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। ये देखें इस तरीके से हमको इसको रोस्ट करना है। देखें भाई जलना नहीं चाहिए, इसलिए बराबर इसको पलटते रहना है और बहुत ही अच्छे से इसको रेड रेड होते तक पकाना है। बहुत ही बहुत ही प्यारा दिख रहा है ये, देखें क्या आग जल रही है, बहुत ही शानदार, वेरी नाइस। तो बस इसको बनाना इतना ही इजी है, बहुत ही आसान है इसको बनाना। आप चाहें तो गैस चूल्हे पर घर पर भी इसको बना सकते हैं, कोई इशू नहीं है। बिल्कुल बनाएं इसको, marinate कर दें चिकन आज ही और बिल्कुल बना डालें। चार पाँच घंटे बाद शाम का डिनर हो जाएगा आपका शानदार। तो इसके ऊपर हम डाल सकते हैं कुछ तंदूरी मसाले अगर आपके पास हैं तो, या तो गरम मसाला जो भी आप चाहें तो इसको गार्निश कर सकते हैं। धनिया पत्ती डाल सकते हैं, प्याज डाल सकते हैं, नींबू डाल सकते हैं। नींबू से ये बहुत ही लजीज लगता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिख रहा है मेरा चिकन। देखें कितना अच्छा रोस्ट हुआ है ये। बिल्कुल हमको बनाना है, लाइक करना है आपको, कमेंट करके बताएं कैसी लगी ये रेसिपी और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें हमारे वीडियोस को। Thank you.